Career Bit प्लेटफॉर्म से जब भी आप लोग के लिए कोई सूचना प्रेषित की जाती है और वह सूचना अगर आपके फेवर में नहीं है तो आपके पास दो ऑप्शन होते हैं। पहला, आपके मन में ख्याल आ सकता है कि ये सूचना मेरे फेवर में नहीं है और इसको मैं अस्वीकार करते हुए अपनी आंखें मूंद लेता हूँ, या फिर आपके पास दूसरा ऑप्शन होगा कि वर्तमान में जो कुछ भी परिस्थितियाँ चल रही हैं उसके बारे में आपको जानना अनिवार्य होगा कि आपके लिए उसमें बेहतर ऑप्शन क्या हो सकता है। दोस्तों, पिछली वीडियो पर जो मैंने आप सभी को BTC 2015 बैच के खतरे के बारे में बताया था, तो उसमें मैंने विद प्रूफ क्या कुछ वर्तमान में चल रही है उसके बारे में आप सभी को सूचना दिया था। इस पर आप लोग को आप बीएड वर्सेस BTC मामले को लेकर के आपस में ना लड़ें, ये सूचना आप लोग के जानकारी के लिए ही है। देखिए दोस्तों, मैं स्पष्ट कर दूं कि अगर आप लोग अपने लेवल लिए केवल पॉजिटिव न्यूज़ ही इस माध्यम से सुनना चाहते हैं तो आप इस माध्यम से हट सकते हैं, क्योंकि इस चैनल के माध्यम से निष्पक्ष तरीके से जो भी बात सही रहेगी, चाहे वह किसी के भी फेवर में हो, वह दी जाती है। तो यहाँ से सिर्फ और सिर्फ आपको न्यूज़ मिलेगी जो कि प्रेजेंट में चल रही है और आप उसे पूरी तरीके से प्रभावित होने वाले हैं, क्योंकि वर्तमान स्थिति को देखते हुए आप अपनी आंखें नहीं मूंद सकते हैं कि ये मेरे फेवर में है या फिर ये मेरे फेवर में नहीं है। तो मैं उम्मीद करता हूँ आप सभी इस चीज़ को पॉजिटिवली लेंगे और चीज़ें आपके फेवर में ना हो या फिर ना हो, आप उसके लिए क्या कुछ बेहतर कर सकते हैं इसको ध्यान में रख करके आप सभी न्यूज़ को पॉजिटिव वे में लें और उसी के अनुसार रिएक्ट करने की कोशिश करें। उम्मीद करता हूं आपको चीज़ें समझ में आई होंगी। अब दोस्तों बात करते हैं उनहत्तर हज़ार सहायक अध्यापकों की भर्ती का मामला अब माननीय SUPREME COURT जा चुका है और इसके सुनवाई की तिथि भी निर्धारित कर दी गई है। क्या कुछ होने वाला है पूरा डिटेल में जानेंगे, तो यदि आप भी इस भर्ती में शामिल हुए थे तो यह वीडियो आपके लिए बेहद महत्वपूर्ण हो सकती है। आगे बढ़ने से पहले मैं आप लोग को याद दिला दूं कि यदि आप इस चैनल पर नए हैं तो इसको सब्सक्राइब करते हुए बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें। स्क्रीन पर आप माननीय SUPREME COURT के दिनांक 20 मई 2020 के डेली कॉज लिस्ट को देख पा रहे हैं और यहाँ पर जो केस भी सुनी जाएंगी एज ए फ्रेश उनको लिस्ट कर दिया गया है। और इसी पेज पर यहाँ पर सीरियल नंबर 14 पर आप देख सकते हैं डायरी नंबर 11271 ऑफ 2020 जो कि है श्री गुड्डू सिंह एंड अदर्स के नाम से, और यह the state of Uttar Pradesh and others को रिस्पोंडेंट बनाते हुए यह याचिका दायर की गई है। दोस्तों, ये याचिका शिक्षा मित्रों के द्वारा दायर की गई है जो कि माननीय डबल बेंच के द्वारा 60-65 के फेवर में फैसला दिया गया था, उसके विरोध में ये याचिका दायर की गई है और अब इसकी सुनवाई दिनांक 20 मई 2020 को होना प्रस्तावित है। तो भले ही उनहत्तर हज़ार सहायक अध्यापकों की भर्ती के लिए रिजल्ट जारी कर दी गई है, लेकिन हो सकता है कि इस सुनवाई पर कुछ बड़ा उलटफेर आपको देखने को मिल सकता है। तो आप सभी इस न्यूज़ के लिए पूरी तरीके से तैयार रहें। और फिर से मैं बता दूं कि इस चैनल के माध्यम से बिल्कुल निष्पक्ष तरीके से ही आपको न्यूज़ दी जाएगी, चाहे वह आपके फेवर में हो या फिर आपके अगेंस्ट में हो। मैं उम्मीद करता हूं आप लोग को ये अपडेट पसंद आई होगी और ऐसे ही महत्वपूर्ण अपडेट्स के लिए बने रहें Career Bit के इस चैनल के साथ। धन्यवाद।